उत्तराखंड में मतदान खत्म हो चुका है, लेकिन राजनीति खत्म नहीं हो रही है। एक तरफ जहां कल मुख्यमंत्री ने Congress पर जातिवादी और तुष्टिकरण की राजनीति करने का आरोप लगाया, तो प्रदेश कार्यालय में यहां पर हनुमान चालीसा का पाठ हुआ। इस वक्त इसी तमाम मुद्दे पर बात करने के लिए इस वक्त हमारे साथ हैं Congress के प्रदेश अध्यक्ष करण माहरा जी। माहरा साहब, मतदान तो हो गया लेकिन राजनीति खत्म नहीं हो रही है।
देखिए, कल हनुमान जयंती थी और उसका, उसको मनाने में कोई राजनीति नहीं थी और कोई चुनाव भी नहीं है। दूसरी पार्टी ऐसी है जो चुनाव के टाइम पे भगवान को याद करती है, जय श्री राम के नारे लगाती है। Congress जिन चीज़ों को हमेशा से मनाती रही उन्हीं को मना रही है और अपने अपने धर्म को मानने की छूट हमारे यहाँ है। अन्य विषयों पर अगर देखें तो राजनीति
नहीं, हनुमान जी का आशीर्वाद तो आपको कर्नाटक में रहा है ना?
निश्चित ही रहा है। हनुमान जी का आशीर्वाद तो Congress से हमेशा रहा है, नहीं तो सत्तर साल तक ऐसे ही थोड़ा देश में जो है Congress की सरकारें रही हैं। श्री राम का, हनुमान जी का, अल्लाह का, जीसस क्राइस्ट का और सभी धर्म जो धार्मिक वो हैं उनका आशीर्वाद Congress को हमेशा से रहा है, क्योंकि हम सभी धर्मों का पालन करते हैं तो सबका मालिक एक होता है और इस बात को हम मानते हैं।
जी जी। मुख्यमंत्री जी ने कल कहा कि आप लोग तुष्टिकरण की राजनीति करते हैं, जातिवाद की राजनीति करते हैं, देश को तोड़ने की राजनीति करते हैं।
मुख्यमंत्री को शोभा नहीं देता कहना और उनके मुंह से ये सुन के अच्छा भी नहीं लग रहा है। जो ज़मीनों के कब्जे का नाम लैंड जिहाद देता हो, जो सैनी नाम की लड़की के संग कोई अगर लड़के, लड़के के साथ कोई लड़की चले जाए तो उसको हिंदू मुसलमान बनाने की कोशिश करता हो, जो लैंड जिहाद, लव जिहाद जैसे शब्दों का इस्तेमाल करता हो, तो उसको दूसरों की ओर उंगली नहीं उठानी चाहिए। Congress ने कभी भी तुष्टिकरण की राजनीति नहीं की, कानून के तहत और संविधान के हिसाब से शासन करने का काम किया है। ये बीजेपी अपने गरेबान में झाके पता चल जाएगा।
अच्छा, अब पहले चरण के बाद तो जुबानी जंग भी तेज हो गई है। अब एक तरफ कहा जा रहा है बीजेपी की तरफ से कि जब Congress आ जाएगी सत्ता में तो मंगलसूत्र तक छीन लेगी, तो इस तरह के बयान को किस तरह से देखते हैं?
सत्तर साल से तो मैंने देखा कि धर्म उत्कृष्ट हुआ है और उन्नत हुआ है Congress के शासन में, ये आज हुआ है। और जिसने ये बयान दिया है वो पहले बताया तो अपनी पत्नी के मंगलसूत्र की रक्षा कर पाया है? पहले वो ये बताया कि अपनी पत्नी के मंगलसूत्र की रक्षा कर पाया है क्या? तो ऐसे लोगों का बयान देना अच्छे प्रवृत्ति को जताता है। और कहीं भी ऐसा नहीं लगता आजकल प्रधानमंत्री के बयानों को देखते हुए कि कोई प्रधानमंत्री बयान दे रहा है या अपनी गरिमा का ख्याल रख रहा है।
अच्छा, बिहार में भी जुबानी जंग तेज हुई है, जुबान जो एक तरह से शब्दों का जो मर्यादा गिरा है, नीतीश कुमार जो वहाँ के मुख्यमंत्री है वो एक बार फिर से तेजस्वी पर उनके पिता को कर पर उनके बच्चों को लेकर सवाल खड़े किए हैं।
देखिए, इसमें नीतीश कुमार का दोष नहीं है। कहते हैं ना, काजल की कोठरी में कैसे हुए सयाने जाए, एक लीक लगी है सो लगी है। अब उनकी संगत बीजेपी के संग हो गई है नीतीश कुमार की, तो इसीलिए वो भी अपनी मर्यादा भूल के अपने बयान दे रहे हैं।
चुनाव में लगता है कि इस तरह की चीजों से बचना चाहिए।
निश्चित ही व्यक्तिगत टिप्पणी करने से और किसी की भावनाओं को जिससे ठेस पहुंचे ऐसी बातें करने से बचना चाहिए, क्योंकि ये राजनीति है। हम लोग अलग अलग विचारधारा के लिए राजनीति कर रहे हैं, किसी खेत का, ज़मीन का या किसी चीज़ का ये झगड़ा नहीं है। मर्यादा का ध्यान रखा जाना चाहिए।
अच्छा, उत्तराखंड की बात करें तो क्या लगता है, अभी तक तो आप लोगों ने असेसमेंट कर लिया होगा, वोट परसेंटेज गिरा है, इसका मतलब क्या है आपके नजरिए से?
देखिए, सरकार के कामकाज से निराशा है, ईवीएम को लेके जो चर्चा है उससे भी निराशा है। कोर्ट का अगर फैसला आ गया होता तो मेरे ख्याल से परिणाम कुछ और होता। कई लोगों से बातचीत हुई, उन्होंने कहा भाई वोट दे के फ़ायदा क्या है, निर्णय तो मशीन ने करना है। तो ये भी एक कारण है। सरकार की जो गलत नीतियाँ रही हैं, रीतियाँ रही हैं, उससे भी लोगों में निराशा थी और लोगों को वोट देने में उत्साह नहीं था।
अच्छा, शहरी क्षेत्रों का मत प्रतिशत ज़्यादा गिरा है, जबकि बीजेपी कह रही है कि हमारे जो लोग थे वो तो बूथ तक आए, लेकिन Congress निकाल नहीं पाई क्योंकि चुनाव में कहीं दिखी नहीं।
देखिए, ये तो आने वाला समय बताएगा, रिजल्ट आने दीजिए। सरकारी कर्मचारियों ने सरकार के खिलाफ वोट किया है, उनके परिवारों ने सरकार के खिलाफ वोटिंग की है और वोट परसेंटेज वहीं गिरा है जहां बीजेपी के विधायक और मंत्री हैं।
अल्मोड़ा की बात करें तो सबसे ज़्यादा कम, सबसे कम वोट जो है वहाँ पे है, इसको किस रूप में देखा जाए?
देखिए, मैं कह रहा हूँ ना, सांसद के काम से भी निराशा थी, सरकार के काम से भी निराशा थी, इसीलिए वोट परसेंटेज गिरा है।
आप अपने कैंडिडेट जितने हैं सबके जिस तरह से लड़ाई लड़ी, चाहे वो पौड़ी हो या फिर कहीं भी हो, तो अब उससे खुश हैं?
निश्चित ही जो लगातार कार्यकर्ता काम कर रहा था, हर दस दिन में एक कार्यक्रम कर रहा था, उसका नतीजा देखने को मिला है। टिकट देर से होने के बावजूद भी हर कैंडिडेट को हर जगह अपने कार्यकर्ता मिले हैं, मुस्तैदी से काम करते हुए मिले हैं, ये अच्छे संकेत हैं।
क्या क्या मान के चलते हैं अभी, संकेत क्या मान?
Congress बहुत अच्छे से चुनाव लड़ी है और कुछ भी रिजल्ट आ सकता है। हमें उम्मीद है कि हम सारी सीटें जीत रहे हैं।
ये थे हमारे साथ करण माहरा, जो कि कह रहे हैं कि हम चार सभी सीट जीत रहे हैं क्योंकि मार्जिन कम हुआ है, और इनका कहना है कि मार्जिन इसलिए कम हुआ कि सरकार के कामकाज से लोग निराश थे। अपने कैमरा सहयोगी आशुक साथ doctor Praveen Kumar, India news, Dehradun.